स्वामीरामसुखदासजी ने अपने भक्तों को सहज प्रार्थना भगवान से किस प्रकार करें, उसके लिए कुछ विशेष शब्दों की आवश्यकता नहीं है, बल्कि परमात्मा में दृढ़ विश्वास चाहिए। आइए जानते हैं उन्होंने प्रार्थना किस प्रकार की बताई। संसारिक अभाव की पूर्ति, निर्दोष धन मान आदि की प्राप्ति, रोग नाश, स्वास्थ्य लाभ, विपत्ति निवारण आदि के लिए भी विश्वास पूर्वक प्रार्थना करने पर आश्चर्यजनक फल प्राप्त होता है। पर ये सब प्रार्थनाएँ ऐसी हैं जैसे प्रकाशपुंज सूर्य से जुगनू का प्रकाश चाहना, अनंत वैभवशाली उदार सम्राट से कोड़ी मांगना, अनित्य और अपूर्ण वस्तु या स्थिति विशेष की प्राप्ति के लिए भगवान से प्रार्थना करना बुद्धिमानी नहीं है। यह एक प्रकार का लड़कपन है और लड़कपन समझकर भगवान अप्रसन्न नहीं होते। यूँ सकाम भावना से अतिनाश, अर्थ प्राप्ति आदि के लिए भी अनन्य भाव से केवल भगवान से ही प्रार्थना करते रहने पर भगवान अपने सहज दयालुशील स्वभाववश उसकी सकामता का हरण करके अंत में उसे अपनी निष्काम भक्ति देकर अपनी प्राप्ति करा देते हैं। कैसे भी भजें भगवान को भजने वाला अंत में भगवान को पा ही जाता है। मदभक्ता यान्ति मामापि। ऐसी कोई प्रार्थना कभी नहीं करनी चाहिए जिससे किसी भी रूप में दूसरे प्राणी का किसी प्रकार का भी तनिक भी अहित होता हो। हमारी दृष्टि में अविद्या जनित अहमता ममतावश अपना पराया है। भगवान की दृष्टि में सभी उनके स्वरूप हैं या उन्हीं के अंग हैं। हम किसी के स्वरूप या अमंगल का कामना चाहेंगे तो वह कैसे प्रसन्न रहेगा? भगवान के शरीर के एक अंग हम यदि कहें, हे भगवान, तुम्हारा अमुक अंग मुझे नहीं सुहाता, उसे दंड दीजिए, काट डालिए, तो क्या वे हम पर प्रसन्न होंगे? किसी स्नेहमयी माँ से उसका एक कोई पुत्र कहे कि माँ, मेरे अमुक भाई या बहन अच्छे नहीं हैं, तुम उन्हें मारो, तो क्या माँ प्रसन्न होंगी? अपने ही अंग या अपनी संतान को कौन दंड देना चाहेगा? हाँ, माँ से यह प्रार्थना करना अवश्य ही श्रेष्ठ है कि माँ, मेरे अमुक भाई बहन ठीक बर्ताव नहीं करते, अतएव तुम उनकी बुद्धि को शुद्ध कर दो, उनमें सुधार कर दो, जिससे उनके द्वारा बुरा बर्ताव ना हो, वे सबके साथ प्रेम का बर्ताव करें। अथवा यदि उनका बर्ताव ठीक ही हो और मुझे ही अपनी दूषित वृत्ति या दृष्टि में उनका दोष दिखता है, तो स्नेहमयी माँ, तुम मेरी दूषित वृत्ति या विपरीत दृष्टि का नाश कर दो, जिससे मैं उनके दोष देखना छोड़ दूँ। प्रार्थना के कुछ इस प्रकार से उन्होंने अच्छे भाव या रूप बताए।
भगवान तुम्हारा मंगलमय संकल्प पूर्ण हो। भगवान तुम्हारी मंगलमयी चाह पूर्ण हो। मेरे मन में कोई चाह उत्पन्न ही ना हो तो तुम्हारी चाह के अनुकूल हो। तुम्हारी चाह के अतिरिक्त और कोई चाह कभी उत्पन्न ना हो। तुम्हारी चाह के प्रतिकूल कोई चाह उत्पन्न ना हो तो उससे कभी पूरा नहीं करना। भगवान, समस्त चर अचर प्राणियों में मैं सदा सर्वदा तुम्हारा ही दर्शन कर सकूँ और तुम्हारी दी हुई प्रत्येक सामग्री से और शक्ति से यथासाध्य सबकी सेवा कर सकूँ। भगवान, अखिल विश्व ब्रह्मांड के मंगल में ही मुझे अपना मंगल दिखाई दे। मेरे मन में कोई भी ऐसी अपनी मंगल कामना ना हो जो किसी भी प्राणी के मंगल से विरुद्ध हो। मेरे प्रत्येक मंगल में सबका मंगल समाया हो अथवा सबके मंगल में मेरा मंगल भरा हो। भगवान, मेरा स्व असीम रूप से अखिल विश्व में विस्तृत हो जाए। अखिल विश्व का स्वार्थ ही मेरा स्वार्थ हो। मेरा कोई भी स्वार्थ ऐसा ना हो जो अखिल विश्व के किसी भी प्राणी के स्वार्थ का बाधक हो और साधक ना हो। मेरे जीवन का प्रत्येक श्वास तुम्हारी मंगलमयी स्मृति में सना रहे और मेरी प्रत्येक चेष्टा केवल तुम्हारी सेवा के लिए हो। मेरे संकट दुख से किसी भी दुखी संकटग्रस्त प्राणी का दुख संकट दूर होता हो तो मुझे बार बार दुख संकट दिए जाएँ और उन्हें प्रसन्नता पूर्वक वर्ण करने की शक्ति दी जाए। किसी भी प्राणी की किसी प्रकार की भी सेवा करने का मुझे सौभाग्य और सुअवसर मिल जाए तो मैं अपने को धन्य समझूं और तुम्हारे दिए हुए प्रत्येक साधन से तुम्हारी ही सेवा की भावना से उसकी सेवा करूँ। पर मन में तनिक भी अभिमान ना उत्पन्न हो, वरन यह अनुभूति हो कि तुमने अपनी ही वस्तु स्वीकार करके मुझ पर बड़ा अनुग्रह किया। तुम्हारे विशुद्ध प्रेम में अतिरिक्त मेरे मन में अन्य किसी भी वस्तु और स्थिति को प्राप्त करने की कभी कोई कामना उत्पन्न ना हो और मैं तुम्हारे अतिरिक्त अन्य किसी भी वस्तु अथवा प्राणी में कभी आसक्त ना हूँ। मेरे जीवन में केवल तुमको प्रसन्न करने वाले भाव, विचार और कार्यों में ही समावेश हो। क्षण भर के लिए भी बुद्धि, चित्त, मन और इंद्रियों के द्वारा अन्य किसी भाव, विचार और क्रिया की संभावना ही ना रहे। मेरा मन नित्य निरंतर तुम्हारे मधुर मनोहर स्वरूप, लीला, गुण और नाम के ध्यान चिंतन में ही लगा रहे। वाणी निरंतर तुम्हारे नाम गुणों का गान करती रहे और शरीर से होने वाली प्रत्येक क्रिया के द्वारा केवल तुम्हारी ही सेवा हो। मैं केवल यंत्र की भांति काम करता रहूँ। कहीं भी किसी भी अवस्था में किसी भी प्रकार की अमता, ममता और आसक्ति ना उत्पन्न हो जाए।
मेरे जीवन में सारी अभ्यांतिक और बाह्य चेष्टाएँ केवल तुम्हारी संतुष्टि के लिए ही तथा तुम्हारी इच्छा के लिए ही अनुकूल हों। स्वास्थ्य, धन संपत्ति, पद अधिकार, यश, कीर्ति, परिवार, संतान, लोक, परलोक आदि किसी भी वस्तु या स्थिति में मेरा ममत्व कभी ना जागे। कोई भी वस्तु मिली हुई हो तो उसे तुम्हारी समझकर उसकी एक ईमानदार और विश्वासी सेवक या स्वामी के द्वारा नियुक्त व्यवस्थापक की भांति देख रेख करूँ और तुम्हारे इच्छा अनुसार तुम्हारी सेवा में ही उसका उपयोग करूँ। अपनी समझकर दान भोग नहीं और इन सब के संचय संग्रह में मोहवश कभी भी तुम्हारी और तुम्हारे तत्वज ऋषि मुनियों की शास्त्र वाणी से विरुद्ध या कोई विचार या क्रिया कभी भी ना हो। किसी भी वस्तु का उपार्जन और संरक्षण केवल तुम्हारी सेवा के लिए ही हो, भोग के लिए कदापि नहीं। तुम्हारे प्रसाद रूप में मैं अपने लिए उतनी ही वस्तु उपयोग करूँ जो जीवन निर्वाह के लिए न्यून से न्यून रूप में आवश्यक हो। किसी भी वस्तु में मैं अपना कभी भी अधिकार ना मानूं। तुम्हारी दी हुई वस्तु की तुम्हारे आज्ञा अनुसार तुम्हारी सेवा में लगाने के लिए ही उसकी देखभाल करती रहूँ और निरअभिमान रहकर उसे तुम्हारी सेवा में यथयोग्य लगाती रहूँ। तुम्हारे प्रेमी भक्तों में तुम्हारे तत्व को जानने वाले ज्ञानियों में तुम्हारी प्राप्ति के लिए निष्काम भाव से कर्म करने वालों में तुम्हारी प्रसन्नता के लिए योग साधना करने वालों में और प्रेम पूर्वक तुम्हारा नाम गुणगान करने वाले भावुकों में मेरी श्रद्धा भक्ति बनी रहे और यथासाध्य उनकी विनम्र सेवा करने का अधिकार मिले तो मैं अपने को धन्य समझूं। उनके चरणों में सदा मेरा विनीत भाव और पूज्य भाव बना रहे। जगत के सभी स्वरूपों में मैं और सभी परिवर्तनों में निरंतर तुम्हारी लीला के दर्शन करूँ। अनुकूलता और प्रतिकूलता जनित सुख दुख की कल्पना ही ना उठे और लीला दर्शन जनित आनंद में मैं नित्य मुग्ध बना रहूँ। सारे द्वंद्वों को तुम्हारी लीला आत्मसात कर ले। प्रसूति ग्रह की मंगलमयी दीप शिखा में और चिता की अग्नि ज्वाला में समान भाव से तुम्हारी लीला के मंगलमय दर्शन हो। भगवान, कामना, वासना, लालसा, इच्छा, स्पृहा अपेक्षा, अभिलाषा आदि सब केवल तुम्हारे मधुर मंजुल चरण युगलों की अनन्य प्रीति में ही नियुक्त रहें। किसी भी अन्य विषय की ओर कभी भी ना जाएँ। इनके लिए तुम्हारे मंगलमय चरण युगलों को छोड़कर अन्य किसी वस्तु या स्थिति का अस्तित्व ना रह जाए। मुझे निरंतर तुम्हारी सन्निधि का अनुभव होता रहे, तुम्हारी संरक्षकता की अनुभूति होती रहे, तुम्हारे दिव्य प्रेम, समता, अभय, तेज, बल, शक्ति, साहस और धैर्य आदि दिव्य गुणों का प्रकाश तुम्हारी कृपा से निरंतर बना रहे। भगवान, मन में किसी के लिए भी कभी अमंगल कामना ना जागे, ना मेरे द्वारा किसी का अमंगल हो, ना किसी के अमंगल से मेरे मन में कभी प्रसन्नता हो। दूसरों के दुखों को कभी मैं अपने लिए सुख ना मानूं और मेरे सुख दूसरों के दुखों का स्थान लेते रहें। जीवन में मुझे अपने पूर्व कर्मवश जो भी कुछ संकट विपत्ति आए, उनमें सदा सर्वदा मैं तुम्हारा मंगलमय स्पर्श प्राप्त करके सुखी रहूँ और प्रत्येक परिस्थिति में मन तुम्हारा कृतज्ञ बना रहे। मैं जगत को सदा सर्वदा तुम्हारे सौंदर्य माधुर्य से भरा देखूँ। सूर्य की प्रखर किरणों में मैं तुम्हारा प्रकाश, चंद्रमा की शीतल ज्योत्सना में तुम्हारी सुधामयी आभा, प्रस्फुटित पुष्पों की मधुर सुगंध में तुम्हारा अंग सौरभ और शिशु की मृदु मधुर हँसी में तुम्हारी मुस्कुराहट देखकर प्रसन्न प्रमुदित होता रहूँ। भगवान, इसी प्रकार रोग के दारुण पीड़ा में, वियोग की विषम वेदना में, विपत्ति की काली घटा में, संहार की भयंकर घोर आंधी में और काल के कराल मुख में तुम्हारी ही लीला माधुरी के दर्शन कर नित्य निर्भय और प्रसन्न रहूँ एवं तुम्हारी लीला चातुरी देख देख कर मुग्ध होता रहूँ। भगवान, किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा मुझ पर दुख, संकट या विपत्ति आती दिखाई दे तो मैं उसे निश्चित रूप से यही समझूं कि यही अनुभव करूँ कि निश्चय ही यह मेरे अपने ही किए हुए पूर्वकृत कर्मों का फल है, जिसका तुम्हारी मंगलमयी कृपा शक्ति के द्वारा मुझे शुद्ध बना देने के लिए निर्माण हुआ है। वह दूसरा भाई तो निमित्त मात्र है। भगवान, तुम उसे क्षमा करो और वह इस निमित्त बनने के कारण परिणाम में दुख को प्राप्त ना हो। इस प्रकार स्वामीरामसुखदासजी ने प्रार्थना करने का तरीका बतलाया कि आप अपने स्वयं के लिए कभी कुछ ना मांगें।